कॉंग्रेस नेता राहूल गांदी शनीवार सुबह अचानक हर्याना के सोनी पत में रुके यहां उन्होंने किसानों के साथ खेतों में धान की रुपाई की उन्होंने ट्रेक्टर चला कर खेत की जुताई भी की इस वरान किसानों और खेत मजदूरों के साथ खेती किसानी पर बात जित भी की राहूल ने किसानों के साथ ही बैट कर नाश्ता भी किया राहुल गांदे दिल्ली से शिमला जा रहे थे वो जीटी रोड पर कुंडली बॉर्डर पहुचे तो किसानों के बीच जाने का प्रोग्राम बना लिया और सोरीपत के ग्रामी इलाके का रुख कर लिया राहुल गांदी एनेश 48 के मुर्थल होते हुए कुरान रोड से बाईपास के रास्ते गोहाना की तरफ रवाना हुए इसके बाद वे अपने रूड से हटकर करीब 50 किलो मीटर दूर बॉरदा विदान सभाशेतर के गाउं मदीना में सुबह करीब 6 बच कर 40 मिट पर पहुचे वे भेसवान मदीना रोड पर संजे के खेत में जाँ पहुचे मदीना गाउं में करीब 2 घंटे बाद राहूल गांदी 8 बच कर 40 मिट पर रवाना हो गए लोटते समय उन्होंने गोहाना PWT रेस्ट हाूस में ड्रेस चेंज की फिर सोनी पत से आगे रवाना हो गए इसी के साथ बने रही है राजनामा टीवी के साथ धन्यवाद